नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Gk tracker पे। देखिए फ्रेंड्स, आज से हम उत्तराखंड की विंसर ईयर बुक की सीरीज को यहाँ पे शुरू करने जा रहे हैं। विंसर ईयर बुक में आपको करंट अफेयर और उत्तराखंड सामान्य ज्ञान के बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न यहाँ पे देखने को मिलते हैं। इसके अलावा जो राज्य का करंट अफेयर है और जो पूरे देश का करंट अफेयर है उसको भी आपको यहाँ पे कवर वो आपका हो जाता है। इस सीरीज में हम पूरी किताब के नोट्स को पेज बाय पेज यहाँ पे कवर करेंगे और इस तरीके से कवर करेंगे कि कोई भी क्वेश्चन जो आपका इस किताब से पूछा जा सकता है या इस किताब से बन सकता है वो सब आपके यहीं पे कवर हो जाएंगे और एग्जाम में आपका एक भी प्रश्न नहीं छूटेगा। इस सीरीज को हम एक नए अंदाज में यहाँ पे कवर करेंगे। इसमें हमने अलग-अलग सेगमेंट में बांटकर इस पूरी किताब को कवर करेंगे। आज ये हमारा इस सीरीज का पहला वीडियो है। इसमें हम जो कुछ इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स इसमें छपे हैं जहां से क्वेश्चन बनने की संभावना है उनके प्रॉपर नोट्स मैंने यहां पर बनाए हैं और उनको हम यहां पे कवर करेंगे। इसमें आपको जो केदारनाथ में आदि शंकराचार्य जी की प्रतिमा है उससे रिलेटेड तथ्य देखने को मिलेंगे। उत्तराखंड के जो प्रमुख वीर व्यक्ति हैं उनसे रिलेटेड प्रश्न देखने को मिलेंगे, उनका आर्टिकल्स है। इसके अलावा आप सभी जानते हैं आज़ादी का अमृत महोत्सव चल रहा है, तो उससे रिलेटेड जो फैक्ट हैं, जो क्वेश्चन बन सकते हैं वो आपको देखने को मिलेगा। इसके अलावा जो ओलंपिक 2021 है बहुत इंपॉर्टेंट, उससे रिलेटेड सभी क्वेश्चन, सभी फैक्ट आपको यहां पर मिलेंगे। तीन कृषि कानून आए थे, उनसे रिलेटेड सभी तथ्य आपको यहां पर मिल जाएंगे आज के इस सिंगल वीडियो में। इसके अलावा गैरसैंण राजधानी को लेकर के जो जो सामने चीजें घटनाएं हुई हैं पीछे इतिहास में और वर्तमान में, वो सब आपको यहां पर मिलेगा। उत्तराखंड बजट 2021-22 उसके सब तथ्य मिलेंगे और उत्तराखंड में कोरोना की क्या स्थिति रही, क्या-क्या चीजें यहां पर हुई, वो सब आपको आज के इस सिंगल वीडियो में मिलेगा। तो ये हमारा इसका पहला पार्ट है। तो आज चलिए फ्रेंड्स इसको शुरू करते हैं। तो इस सीरीज के माध्यम से आपका करंट अफेयर और जीके दोनों साथ-साथ में कवर होता रहेगा और इस किताब से भी कई सारे प्रश्न आपको एग्जाम में देखने को मिलते हैं। अभी मैं आपको आज की वीडियो में बताऊंगा कितने क्वेश्चन यहां से अभी तक एग्जाम में बन चुके हैं। तो चलिए शुरू करेंगे। सबसे पहले बात करेंगे केदारनाथ धाम में जो आदि शंकराचार्य जी की समाधि है, ठीक है, ये चर्चा में रही पिछले साल। क्यों? यहां पर आदि शंकराचार्य जी की नई प्रतिमा को स्थापित किया गया। कब स्थापित किया गया? 5 नवंबर 2021 को आदि गुरु शंकराचार्य जी की जो नई प्रतिमा है उसे केदारनाथ धाम में स्थापित किया गया। किसके द्वारा? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा इसे देश को समर्पित किया गया। डेट आपको याद रखनी है 5 नवंबर 2021। आप सभी जानते हैं शंकराचार्य जी की समाधि कहां पर है? केदारनाथ धाम में। इन्होंने अपने प्राण कब त्यागे थे? तो 820 ईस्वी में मात्र 32 वर्ष की इनकी उम्र थी और इन्होंने अपना यहां पर प्राण त्यागे थे, ठीक है। जो इनकी प्रतिमा यहां पर स्थापित है उनको लेकर कुछ तथ्य, तथ्य हैं, उनको यहां पर देख लेते हैं।
प्रतिमा की कुल ऊंचाई कितनी है? तो जो मूर्ति है इसकी कुल ऊंचाई 14 फीट है, इसे आपको याद रखना है। 14 फीट को आपको दो भागों में तोड़ना है। इसमें आएगी एक मुख्य मूर्ति, ठीक है, जो मुख्य प्रतिमा है, और इसमें आएगा आपका बेस। बेस जो है वो 2 फीट का है और जो मुख्य प्रतिमा है वो 12 फीट की है। तो कुल ऊंचाई कितनी हो गई? 14 फीट। जो मुख्य प्रतिमा है वो 12 फीट की है और जो इसका बेस है वो इसका 2 फीट का है, ठीक है, यानी कि आधार। यह जो प्रतिमा है शंकराचार्य जी की, ये प्रतिमा ग्रेनाइट पत्थर से बनी हुई है। काले रंग की प्रतिमा है, ग्रेनाइट पत्थर से बनी है। इसके मूर्तिकार कौन है? तो अरुण योगीराज, ये मैसूर के रहने वाले हैं, यानी कर्नाटक से हैं, और इनके द्वारा इस प्रतिमा को बनाया गया है, ठीक है। तो इसके प्रमुख मूर्तिकार कौन है? अरुण योगीराज। इस प्रतिमा का जो वजन है वो 35 टन है और इसे बनाने में 9 महीने से ज़्यादा का समय यहाँ पर लगा है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं इनकी प्रतिमा को लेकर के, चर्चित विषय है, हो सकता है यहाँ से आपसे क्वेश्चन बन जाए, ठीक है। कई बार तो हो सकता है कि आपसे केवल प्रतिमा का रंग ही पूछ ले, तो काले रंग की प्रतिमा है, ग्रेनाइट से जो बनी हुई है। चलिए दूसरा जो आर्टिकल है इस पे छपा हुआ वो है उत्तराखंड के वीर व्यक्ति। तो इनसे रिलेटेड भी बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं, चलिए उनको देखते हैं। उत्तराखंड के वीर सबसे पहले आते हैं मेजर सोमनाथ शर्मा। मेजर सोमनाथ शर्मा उत्तराखंड के नहीं केवल भारत के, पूरे भारत के पहले व्यक्ति जिनको परमवीर चक्र से सम्मानित किया गया था। ये किस रेजिमेंट से संबंधित थे? तो मेजर सोमनाथ शर्मा आपकी चौथी कुमाऊं रेजिमेंट से संबंधित हैं। 1948 में कश्मीर के बड़गाम में इन्होंने काफ़ी ज़्यादा वीरता दिखाई थी, ठीक है। यहाँ पर ये शहीद भी हुए और मरणोपरांत इनको परमवीर चक्र से सम्मानित किया गया। ये आपको याद रखना है, पहले व्यक्ति कौन है देश के जिनको परमवीर चक्र मिला, वे थे मेजर सोमनाथ शर्मा। किस रेजिमेंट से हैं, ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है, चौथी कुमाऊं रेजिमेंट से हैं, ठीक है। साथ साथ में देखिए मैंने पूरी बुक के जो आर्टिकल्स हैं, आपको पूरे आर्टिकल पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। आप यहाँ से जो ये क्वेश्चन मैंने बना है इनसे बाहर वहाँ से और ज़्यादा क्वेश्चन नहीं बन सकते, तो आप इनको नोट करते हुए ज़रूर चलें, आपकी पूरी बुक के नोट्स यहाँ पे कवर हो जाएंगे टॉपिक वाइज और इसी तरह अलग-अलग सेगमेंट में। दूसरे जो प्रमुख हमारे वीर व्यक्ति हैं राज्य से वो है मेजर शैतान सिंह, ठीक है। मेजर शैतान सिंह का संबंध 13वीं कुमाऊं रेजिमेंट से है, ये आपको याद रखना है। किस रेजिमेंट से संबंधित है? 13वीं कुमाऊं रेजिमेंट। 1962 में जब भारत चीन का युद्ध चल रहा था उस दौरान लद्दाख और नेफा क्षेत्र में इन्होंने असीम यहाँ पर वीरता दिखाई, जिसके बाद इनको मरणोपरांत परमवीर चक्र से सम्मानित किया गया। तो दोनों व्यक्तियों का आपको याद रखना है, मेजर सोमनाथ शर्मा चौथी कुमाऊं रेजिमेंट और मेजर शैतान सिंह 13वीं कुमाऊं रेजिमेंट, ठीक है। वे 1948 में शहीद हुए मेजर सोमनाथ शर्मा, और मेजर शैतान सिंह आपके 1962 में शहीद हुए। तो दोनों को आपको याद रखना है, रेजिमेंट दोनों की पूछी जाती है।
नेक्स्ट है हमारे अजीत डोभाल। देखिए अजीत डोभाल वर्तमान में देश के एनएसए हैं, नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर हैं। इनका जन्म 20 जनवरी 1945 को पौड़ी के घीड़ी गांव में इनका जन्म हुआ था। जो अजीत डोभाल हैं ये 1968 के केरल बैच के आईपीएस ऑफिसर हैं, ठीक है। जन्म इनका पौड़ी में हुआ है, 1968 में ये आईपीएस ऑफिसर बने। अजीत डोभाल को कीर्ति चक्र से सम्मानित कब किया गया? तो इनको कीर्ति चक्र से सम्मानित 1988 में किया गया। ये आईबी के प्रमुख भी रहे, इंटेलिजेंस ब्यूरो के ये प्रमुख भी रहे। वर्तमान में 2014 से ये देश के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार हैं, यानी कि एनएसए हैं, ठीक है। तो इनसे आपके यही सारे प्रश्न बन सकते हैं, सारे आपको याद रखना है, ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये वाला और ये वाला, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है हमारे जनरल बिपिन रावत। जनरल बिपिन रावत भारत के पहले चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ थे, यानी कि भारत के पहले सीडीएस कौन थे? जनरल बिपिन रावत। पिछले साल इनका हवाई दुर्घटना में निधन हुआ, तो इनसे भी काफ़ी सारे क्वेश्चन बनते हैं जो आपको याद रखने हैं, ठीक है। ये भारत के पहले सीडीएस थे। इनका जन्म 16 मार्च 1958 को देहरादून में इनका जन्म हुआ। 20 वर्ष की उम्र में 1978 में ये 11वीं गोरखा राइफल्स की 5वीं बटालियन में शामिल हुए, ठीक है। तो किस में शामिल हुए थे, किस बटालियन से संबंधित थे? 5वीं बटालियन जो आपकी गोरखा राइफल्स है। 31 दिसंबर 2016 को ये देश के 27वें सेना अध्यक्ष बने थे, ठीक है। Chief of defence staff CDS बनने से पहले ये आर्मी के चीफ थे, ठीक है, आर्मी चीफ थे। कब बने थे? 2016 में। 2019 में इनका कार्यकाल खत्म हुआ आर्मी चीफ का, और इनको 31 दिसंबर को देश का पहला सीडीएस नियुक्त कर दिया गया और इन्होंने कार्यभार 1 जनवरी 2020 को संभाल दिया, देश का पहला सीडीएस बनके, ठीक है। 8 दिसंबर 2021 को हेलीकॉप्टर जिसका नाम था I A F M I seventeen V five, यानी कि इंडियन एयर फोर्स का जो मिलिट्री यहाँ पर हेलीकॉप्टर था M I seventeen V five, ये दुर्घटनाग्रस्त हो गया। कहाँ पर? तमिलनाडु के कुन्नौर के नज़दीक, और इसी दुर्घटना में इनका निधन हो जाता है। तो आपको डेट भी याद रखनी है, हेलीकॉप्टर का नाम भी याद रखना है, जगह का नाम भी आपको याद रखना है, ठीक है। इस दुर्घटना में इनके साथ 12 अन्य सैन्य कर्मी थे और इनकी पत्नी मधुलिका रावत का भी निधन यहाँ पे हो जाता है। तो कितने सैनिक और थे इनके साथ? 12 सैनिक यहाँ पर और शहीद हुए थे, ठीक है। चलिए अगले हैं हमारे जनरल बिपिन चंद्र जोशी। देखिए जनरल बिपिन चंद्र जोशी की अगर हम बात करते हैं, भारतीय सेना के एकमात्र अध्यक्ष हैं जिनकी अपने कार्यकाल में मृत्यु हुई थी, ठीक है। ये अल्मोड़ा में जन्मे थे 1935 में। उन्नीस में इनका निधन हो गया था। अगले ही वर्ष उन्नीस में इन्होंने रिटायर होना था आर्मी चीफ के पद से, लेकिन उससे एक वर्ष पहले ही इनका निधन हो गया। तो अपने पद पर रहते हुए यहाँ पर जिनकी मृत्यु हुई एकमात्र व्यक्ति कौन है? जनरल बिपिन चंद्र जोशी। ठीक है, नेक्स्ट है हमारे एडमिरल देवेंद्र कुमार जोशी। इनको लेकर भी क्वेश्चन बन जाता है। नौसेना पद से अध्यक्ष पद से इस्तीफा देने वाले पहले व्यक्ति कौन है? तो वो हैं एडमिरल देवेंद्र कुमार जोशी। ये नौसेना अध्यक्ष थे और इन्होंने अपने पद से इस्तीफा 2014 में दे दिया था और ऐसा करने वाले ये नौसेना के पहले अध्यक्ष थे। ठीक है, इनका जन्म भी अल्मोड़ा में हुआ। ये भारत के 21वें सेना अध्यक्ष रहे और 2017 में इनको अंडमान निकोबार का उपराज्यपाल बना दिया गया। ये भी क्वेश्चन बन सकता है कि किस पूर्व नौसेना अध्यक्ष को अंडमान निकोबार का उपराज्यपाल बनाया गया? देवेंद्र कुमार जोशी को। ठीक है, नेक्स्ट है हमारे दरबान सिंह नेगी। देखिए दरबान सिंह नेगी की बात करते तो ये भारत के पहले विक्टोरिया क्रॉस विजेता हैं। ठीक है, भारत के भी और उत्तराखंड के तो होंगे ही। तो उत्तराखंड के भी पहले विक्टोरिया क्रॉस विजेता कौन है? दरबान सिंह नेगी। जो ये विक्टोरिया क्रॉस है ये उस समय ब्रिटिश काल का सर्वोच्च सैनिक पुरस्कार था। जैसे आज जो सर्वोच्च सैनिक पुरस्कार है वो परमवीर चक्र है, उस समय का ये सर्वोच्च सैनिक पुरस्कार था और इसको जीतने वाले पहले भारत के कौन हैं? दरबान सिंह नेगी। इनका जन्म चमोली में हुआ, तो चमोली जन, जनपद से ये संबंधित थे। पहले विश्व युद्ध के दौरान ये फेस्टुवर्ट में नियुक्त थे। ठीक है, फेस्टुवर्ट कर देना इसको, ये लिखना इसको। ठीक है, तो फेस्टुवर्ट ये फ्रांस में है, यहाँ पर ये नियुक्त थे और यहीं पर इन्होंने अपनी असाधारण वीरता को दिखाया, जिसके बाद इनको जो इंग्लैंड के या ब्रिटेन के राजा थे जॉर्ज पंचम, वो खुद युद्ध के मैदान में गए और इनको विक्टोरिया क्रॉस से सम्मानित किया था। ठीक है, जो ये फेस्टुवर्ट है ये फ्रांस में है, तो पहले वर्ल्ड वॉर के दौरान 1914 में ये यहीं पर तैनात थे और इन्होंने जर्मनी के साथ यहाँ पर मुकाबला करा था। जर्मनी को इन्होंने एक तरीके से कह सकते हैं कि बुरी तरीके से अपने ही दम पर पराजित कर दिया था। ठीक है, तो इसीलिए इनकी वीरता के बाद गढ़वाल राइफल्स को battle of Festubert in France के खिताब से भी सम्मानित किया गया। ठीक है, तो ये भी किसके बाद हुआ? जब दरबान सिंह नेगी ने यह कार्य किया था। दरबान सिंह नेगी एक बटा उनतालीस गढ़वाल राइफल से संबंधित थे, इसे भी आपको याद रखना है। ठीक है, चलिए तो दरबान सिंह नेगी साहब से क्वेश्चन बनते हैं। पहले विश्व युद्ध, पहले वर्ल्ड वॉर के दौरान ये कहाँ पर नियुक्त थे? फेस्टुवर्ट में। ठीक है, ये पहले व्यक्ति हैं जिनको ये विक्टोरिया क्रॉस मिला। कब मिला? 1914 में। किस जनपद के हैं? चमोली के हैं।
दूसरे व्यक्ति हैं गब्बर सिंह नेगी। देखिए, जो विक्टोरिया क्रॉस प्राप्त करने वाले दूसरे गढ़वाली सैनिक हैं, इनका नाम है गब्बर सिंह नेगी। इनका नाम आपको याद रखना है, ठीक है। ब्रिटिश काल का ये सर्वोच्च पुरस्कार है, वीरता पुरस्कार, और इसको पाने वाले दूसरे उत्तराखंड के कौन हैं? गब्बर सिंह नेगी। इनको मरणोपरांत ये अवार्ड मिला था, इसे भी आपको याद रखना है। दरबान सिंह नेगी को मरणोपरांत नहीं मिला था, ठीक है। मरणोपरांत पाने वाले पहले व्यक्ति कौन है? आपके गब्बर सिंह नेगी। पहले विश्व युद्ध के दौरान ये फ्रांस के न्यूवे शेपल के मोर्चे पर तैनात थे। तो ये क्वेश्चन पेपर में पूछा गया है कि गब्बर सिंह नेगी पहले विश्व युद्ध के दौरान कहां पर तैनात थे? तो न्यूवे शेपल के युद्ध में ये तैनात थे। तो इसको आपको याद रखना है, क्वेश्चन पेपर में बन चुका है। ये आपके सांजूर गांव चंबा टिहरी गढ़वाल से संबंधित हैं। तो गब्बर सिंह नेगी कहाँ से संबंधित हैं? टिहरी से संबंधित हैं। इनको 1915 में विक्टोरिया क्रॉस मिला था, ठीक है। नेक्स्ट है हमारे लाट सूबेदार बलभद्र सिंह नेगी। इनसे भी क्वेश्चन बनते हैं। देखिए, इनकी ही वीरता से प्रभावित होकर अंग्रेजों के द्वारा गढ़वाल राइफल्स की स्थापना करी गई थी। क्वेश्चन बनता है कि गढ़वाल राइफल्स की स्थापना किसकी सिफारिश पर करी गई, किसकी वीरता से प्रभावित होकर अंग्रेजों ने करी, तो उनका नाम था बलभद्र सिंह नेगी, ठीक है। इनका नाम आपको याद रखना है। इन्होंने जो आंग्ल अफगान युद्ध हुआ था 1878 में, उसमें इन्होंने अपनी असाधारण वीरता यहां पर दिखाई थी, जिसके बाद अंग्रेज काफी प्रभावित हुए और उन्होंने सिफारिश करी कि एक अलग सी गढ़वाल बटालियन यहां पर होनी चाहिए, ठीक है। तो दो क्वेश्चन बनते हैं, किसकी वीरता से प्रभावित हुए, तब आप बताएंगे बलभद्र सिंह नेगी, या फिर ऐसा भी पूछ लिया जाता है किसकी सिफारिश पर बनी, तो भी आप इन्हीं का नाम बताएंगे, ठीक है। इनकी वीरता से प्रभावित होकर लॉर्ड फ्रेडरिक रॉबर्ट्स, जो कि उस समय कमांडर इन चीफ था, उसने ब्रिटिश सरकार से गढ़वालियों की एक अलग पलटन बनाने की सिफारिश करी थी, ठीक है। किसके कहने पर यह सब हुआ था? बलभद्र सिंह नेगी के कहने पर। किसने करी थी सिफारिश? अंग्रेज अधिकारी का नाम भी आपको याद रखना है, ठीक है। इससे पहले हुआ क्या था? देखिए, अंग्रेजों ने पहले क्या करा था, गोरखा, गढ़वाली और कुमाऊनी, इन तीनों को मिलाकर एक पलटन बनाई थी, ठीक है। इस पलटन का नाम इन्होंने नसीरी सिरमौर कुमाऊनी बटालियन रखा था, ठीक है। नसीरी सिरमौर कुमाऊं बटालियन इसका नाम रखा था और इसे ही बाद में गोरखा राइफल्स का नाम दिया गया, ठीक है, जब अभी अठारह सौ सत्तासी में गढ़वाल राइफल्स का गठन हो जाता है। चलिए नेक्स्ट है हमारे जसवंत सिंह रावत। जसवंत सिंह रावत जिन्हें हीरो ऑफ नेफा या नूरानांग युद्ध के लिए याद किया जाता है, ठीक है। जसवंत सिंह रावत का जन्म 19 अगस्त 1941 में हुआ। पौड़ी के बाड़ियू गांव में इनका जन्म हुआ। चौथी गढ़वाल राइफल्स में ये भर्ती हुए 1960 में। इसको आपको याद रखना है, कौन सी गढ़वाल राइफल्स में भर्ती हुए थे जसवंत सिंह रावत? ये हुए थे चौथी गढ़वाल राइफल्स में।
हीरो ऑफ नेफा यानी कि जो नूरानांग युद्ध है इसके लिए इनको याद किया जाता है। यहाँ पर इन्होंने अपनी असाधारण वीरता दिखाई थी। हुआ क्या था, देखिए उन्नीस सौ बासठ में भारत चीन का युद्ध चल रहा था। जो ये नूरानांग है यहाँ पे इनकी बैरक थी और इस पर ये क्या करते थे, बैरक नंबर एक, बैरक नंबर दो, बैरक नंबर तीन, बैरक चार और बैरक पाँच, ऐसे ही इन पांचों बैरकों में ये जादी जाके इधर उधर जाके हर जगह से गोलियां चलवा रहे थे चीन के ऊपर, एक एक व्यक्ति, ठीक है। इधर से आगे से चीन की सेना आ रही थी, उनको लग रहा था कि अंदर काफी ज्यादा फौज अभी भी इंडिया की बची हुई है, लेकिन अंदर अकेले जसवंत सिंह रावत थे जो बारी-बारी सारे मोर्चों से फायर यहां पर कर रहे थे और इन्होंने बहत्तर घंटे तक ये कार्य यहां पर किया। उसके बाद ये शहीद हो जाते हैं, लेकिन ये बहुत ही ज़्यादा इन्होंने यहाँ पर वीरता दिखाई, असाधारण वीरता दिखाई, जिसके लिए इनको हीरो ऑफ नेफा के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। और किससे संबंधित हैं? नूरानांग युद्ध से संबंधित हैं। शहीद कब हुए? सत्रह नवंबर उन्नीस सौ बासठ को जसवंत सिंह रावत यहाँ पे शहीद हुए और इन्हीं की याद में नूरानांग दिवस मनाया जाता है सत्रह नवंबर को। जब कहा जाता है कि जब चीन की सैनिक अंदर आई देखने के लिए कि कितने सैनिक यहाँ पर थे, तो वहां पर केवल एक सैनिक था जिससे चीन की भी काफी ज्यादा प्रभावित हुआ था इनकी वीरता से, ठीक है। ये सारी अब बातें आपको याद रखनी है, इनका जन्म, इनका जिला और कौन से उसमें भर्ती हुए थे और हीरो ऑफ नेफा और किस युद्ध से संबंधित हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है हमारा अब अगला आर्टिकल, आज़ादी का अमृत महोत्सव। आप सभी जानते हैं आज़ादी का अमृत महोत्सव चल रहा है, तो बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि यहां से आपका एक क्वेश्चन बन जाए, ठीक है। आज़ादी का अमृत महोत्सव कब शुरू हुआ? ये शुरू हुआ 12 मार्च 2021 से और कब तक चलेगा? 15 अगस्त 2022 तक, ठीक है। तो 12 मार्च 21 से ये शुरू हुआ है। आप सुनते हुए आ रहे होंगे टीवी में, टीवी डिबेट्स में कि आज़ादी का अमृत महोत्सव चल रहा है। कब से चल रहा है आपको डेट याद रखनी है, 12 मार्च 2021। कब तक चलेगा? 15 अगस्त 2022, ठीक है। 12 मार्च ही क्यों चुना, 2021 ही क्यों चुना? देखिए 12 मार्च को ही जो डांडी मार्च था वो शुरू किया था महात्मा गांधी ने, ठीक है। तो इसीलिए इसको यहाँ पे शुरू करा है, तो इसको आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए स्वतंत्रता संग्राम और उत्तराखंड के यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट यहाँ पर दिए गए थे, इनको भी रिवाइज कर लेते हैं। उत्तराखंड में कैसे कैसे यहाँ पर संगठन बने थे उनके बारे में है, ज़्यादा डीप में नहीं है। कुमाऊं में कांग्रेस की स्थापना 1912 में होती है, सभी जानते हैं। कुमाऊं कांग्रेस कब बनी? 1912 में। गढ़वाल कांग्रेस कब बनी थी? गढ़वाल कांग्रेस 1918 में बनी थी। होमरूल लीग की स्थापना 1914 में हुई उत्तराखंड के अंदर। कुमाऊं परिषद की स्थापना 1916 में होती है। कुमाऊं परिषद का विलय कांग्रेस में 1926 में हो जाता है।
महात्मा गांधी ने 1915 से लेकर 1946 तक उत्तराखंड की कुल छह बार यात्रा करी थी। तो ये एक नया प्रश्न एग्जामिनर को मिल सकता है कि महात्मा गांधी 1915 से लेकर के 1946 तक ये जो 30 वर्षों का समय है कितनी बार उत्तराखंड आए, तो ये छह बार उत्तराखंड आए थे। नेक्स्ट, टिहरी रियासत के भारत में विलय की प्रक्रिया कब पूरी हुई? ये हुई 26 जनवरी 1950 को। आप जानते हैं टिहरी रियासत भारत में विलय कब हुआ? टिहरी रियासत का विलय भारत में हुआ 1 अगस्त 1949। प्रक्रिया कब पूरी हुई आप याद रख सकते हैं, ठीक है। अब अगले आर्टिकल की तरफ चलेंगे। देखिए सभी आर्टिकल्स को मैंने बिल्कुल छोटे-छोटे नोट्स यहाँ पर बनाए हैं, जिससे आपको इनके नोट्स बनाने की ज़्यादा आपको मेहनत ना करनी पड़े, आपको केवल इनको पढ़ना पड़ेगा, इनको रिवाइज करना पड़ेगा, ठीक है। पूरी बुक के नोट्स हैं, आपका कोई भी प्रश्न नहीं छूटेगा। अगर आपको वीडियो पसंद आ रही हो तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें। चलिए अब बात करेंगे ओलंपिक में भारत की, ठीक है। ओलंपिक हुए 2020 के, टोक्यो ओलंपिक 2020, इनके खेल 2021 में हुए, आप सभी जानते हैं, क्योंकि जो ये ओलंपिक थे जो 2020 में होने थे कोरोना की वजह से नहीं हो पाए थे। तो नाम था टोक्यो ओलंपिक 2020, खेल 2021 में हुए और भारत ने इसमें कुल 7 पदक जीते थे, ठीक है। इनके बारे में डिटेल में बात करेंगे। देखिए टोक्यो ओलंपिक में भारत को पहला पदक किसने दिलाया था? तो टोक्यो ओलंपिक में पहला पदक मीराबाई चानू के द्वारा दिलाया गया था। किससे संबंधित हैं? वेट लिफ्टर हैं। 44 किलो वर्ग ग्राम में इन्होंने भारत को पदक यहां पर दिल-, दिलाया था, रजत पदक। इसे आपको याद रखना है, ठीक है। क्वेश्चन आपको डायरेक्ट बनेगा, मीराबाई चानू किस खेल से संबंधित हैं, किस भार वर्ग में इन्होंने पदक जीता, कौन सा पदक जीता? रजत पदक जीता, ठीक है। दो ओलंपिक में पदक जीतने वाली दूसरी भारतीय कौन बनी है? तो ये बनी है पीवी सिंधु, ठीक है। दो अलग-अलग ओलंपिक में पदक जीतने वाली दूसरी खिलाड़ी हैं कौन? पीवी सिंधु। पहले कौन है? पहले खिलाड़ी थे सुशील कुमार, जो रेसलर थे। इन्होंने 2008 के बीजिंग ओलंपिक में और 2012 के लंदन ओलंपिक में अवार्ड जीते थे, ठीक है, पदक जीते थे। वहीं पीवी सिंधु की बात करें तो इन्होंने 2016 का जो रियो ओलंपिक था और 2020 का जो ये टोक्यो ओलंपिक था, इन दोनों में इन्होंने पदक जीते थे, ठीक है। पीवी सिंधु किससे संबंधित है? बैडमिंटन के खिलाड़ी हैं। नेक्स्ट है, तो अभी तक हमने तीन पदकों की बात कर ली है, मीराबाई चानू और पीवी सिंधु, दो पदकों की बात कर ली है, अब बाकी के पांचों की भी बात कर लेंगे।
भारत की पुरुष हॉकी टीम ने 41 वर्ष के बाद पदक जीता। कौन सा पदक था? कांस्य पदक था। और ये टीम ने 41 साल के बाद भारत को हॉकी में कोई मेडल यहाँ पर मिला था। इससे पहले 1980 में भारत ने गोल्ड मेडल जीता था और महिला हॉकी इस ओलंपिक में चौथे नंबर पर रही थी। तो ये कुछ फैक्ट हैं, कितने वर्ष के बाद जीता, इससे पहले भारत ने गोल्ड मेडल कब जीता था? 1980 में। तो 1980 के बाद जाकर के 41 साल बाद भारत को हॉकी में कोई मेडल यहाँ, यहाँ पर मिला था। ठीक है, चलिए तीन मेडल हमने बात कर ली है। लवलीना बोरगोहेन, ठीक है, ये बॉक्सिंग से खिलाड़ी हैं, उनहत्तर किलोग्राम में इन्होंने कांस्य पदक जीता। तो चौथा पदक भी हमने यहाँ पर देख लिया। कुश्ती में भारत ने दो पदक जीते, रवि कुमार दहिया इन्होंने रजत पदक जीता, बजरंग पुनिया इन्होंने कांस्य पदक जीता। तो चार और दो छह पदकों की हमने बात यहाँ पर कर ली है। आपको डायरेक्ट क्वेश्चन बनेगा, रवि कुमार दहिया किस खेल से संबंधित हैं? ये कुश्ती से संबंधित हैं। जो सातवां पदक था वो सबसे बड़ा पदक था। भारत ने एथलेटिक्स में पहली बार गोल्ड मेडल यहां पर जीता था। ठीक है, जो भाला फेंक भाला फेंकने वाले हैं नीरज चोपड़ा, जेवलिन थ्रोवर हैं, इनके द्वारा यहां पर गोल्ड मेडल जीता गया था। ठीक है, पहली बार भारत ने एथलेटिक्स में गोल्ड मेडल जीता था। तो ये सात पदक हमने बात करी, उनके खिलाड़ियों की बात करी, उनके पदकों के बारे में बात करी। ठीक है, ओलंपिक की बात करते हैं तो ओलंपिक की शुरुआत अठारह सौ छियानवे से होती है। भारत ओलंपिक में 1900 से खेल रहा है। ठीक है, उन्नीस सौ में आप जानते हैं जो नॉर्मन प्रिचार्ड थे उन्होंने भारत की तरफ से इसमें भाग लिया था। ठीक है, 1900 से लेकर के 2021 तक भारत ने ओलंपिक में 10 गोल्ड मेडल सहित कुल 35 पदक ही अभी तक जीते हैं। 10 गोल्ड मेडल्स में से 8 गोल्ड मेडल जो तो हॉकी में जीते हैं, एक गोल्ड मेडल अभिनव बिंद्रा ने दिलाया था 2008 में और एक नीरज चोपड़ा ने 2021 में। ठीक है, चलिए अब बात करेंगे जो तीन कृषि कानून थे इनके बारे में। ठीक है, आपको डायरेक्ट कानून के नाम पूछे जा सकते हैं कि कौन सा कानून नहीं था, क्योंकि काफी ज्यादा ये चर्चा में रहा, तो इसके बारे में बात करेंगे। क्या इसके अंदर बातें थी, क्या इसका विरोध था, क्या इसका समर्थन था, और क्या जब प्रधानमंत्री जी ने इसको वापस लिया तो डेट आपसे पूछी जा सकती है कि कब उन्होंने इन कानूनों को वापस करने की घोषणा करी थी। देखिए, जो पहला कानून था वो था कृषि उपज व्यापार और वाणिज्य अधिनियम 2020। ठीक है, इसका ये पहला कानून था। इस कानून में किसानों को उनकी उपज बेचने के लिए अधिक विकल्प मुहैया कराने का उद्देश्य था। ठीक है, यानी कि जो ये पहला कानून था इसके तहत किसानों के ऊपर से ये पाबंदी हटा दी गई थी कि उनको अभी तक क्या था कि किसान अपनी उपज को किसी अधिकृत मंडी में ही जाकर बेच सकता था। तो ये सरकार इस कानून को लाई कि अब किसान कहीं पर भी किसी भी व्यापारी को, किसी भी दुकान को जो उसे अच्छा पैसा देता है उसको अपना उपज बेच सकता है। ठीक है, ये इस कानून में कहा गया कि वो देश के किसी भी कोने में जाके, केवल जरूरी नहीं है कि सरकारी मंडी में ही जाएं, वो कहीं पर भी जा सकते हैं अपनी फसल को बेचने के लिए। इसका विवाद, इसका विरोध क्यों किया गया? इसका विरोध हुआ, किसानों ने कहा कि जब वो शुरुआत में उनको तो बाहर अच्छे पैसे मिलेंगे, जैसे अभी सरकारी मंडी है, ठीक है, सभी लोग यहाँ पर लेकर आते हैं अपनी उपज, जब उन्हें बाहर से अच्छा पैसा मिलेगा तो मंडी में कोई नहीं जाएगा, सब लोग बाहर जाएंगे। तो ऐसे ऐसे धीरे धीरे मंडियां बंद हो जाएंगी और जब एक बार मंडी बंद हो जाएंगी तो फिर जो बाहर के लोग होंगे उनको पता होगा कि अब किसानों के पास कोई विकल्प नहीं है, मंडी है नहीं, तो ये क्या करेंगे, अब हम ही को बेचेंगे। तो ये यहाँ पर इसका ये विरोध हुआ। ठीक है, जो दूसरा कृषि कानून था यहाँ पर, इसका नाम था कृषक कीमत आश्वासन और कृषि सेवा पर करार अधिनियम 2020। ये जो कानून था ये कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग से जुड़ा हुआ था। ठीक है, तो आपको डायरेक्ट क्वेश्चन बनेगा कि तीन कृषि कानून में से कौन सा कानून कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग से जुड़ा है, तो इसका नाम याद कर लीजिए, पूछा जाएगा। ठीक है, कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग यानी कि किसान किसी भी व्यापारी से, किसी भी बिजनेसमैन से डायरेक्ट कॉन्ट्रैक्ट कर सकता था कि जो भी फसल यहाँ पर होगी, चाहे होती है चाहे नहीं होती है, वो पहले ही उसको कॉन्ट्रैक्ट बेस पे साइन कर लेगा। यानी कि मान लीजिए अगर किसान ने फसल करी और उसने किसी व्यक्ति से कॉन्ट्रैक्ट कर लिया और अगर फसल बर्बाद हो जाती है तो भी किसान को ज़्यादा नुकसान नहीं होगा। ठीक है, ये इस कानून में कहा गया था। किसानों ने इसका विरोध किया कि अगर कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग हो जाती है तो जो व्यापारी होंगे वो अपना फ़ायदा देखेंगे और हमसे जो वैसी फसलें होंगी जो ज़्यादा मुनाफा देती हैं उनको करवाएंगे, जिससे भूमि की जो उर्वरता है वो जल्दी खत्म हो जाएगी, इसीलिए इसका विरोध किया गया। जो तीसरा कानून था ये था वस्तु आवश्यक वस्तु संशोधन अधिनियम 2020। इसके तहत क्या किया गया था, देखिए, जो फसलों के भंडारण और कालाबाजारी रोकने के लिए सरकार ने पहले एक एक्ट बनाया था, एसेंशियल कमोडिटीज एक्ट 1955। तो इस एक्ट में वो ज़रूरी चीज़ें यहाँ पर शामिल की गई थी जिनका आप एक सीमा से ज़्यादा भंडारण नहीं कर सकते। लेकिन इस नया जो ये कानून आया इसके तहत जो अनाज, दाल, खाद्य तेल था, इनको इस सूची से बाहर कर दिया गया। ठीक है, यानी कि अब कोई भी व्यक्ति इनका कितना भी भंडारण कर सकता है। तो ये इस कानून में कहा गया। किसानों ने विरोध किया कि जो भी अमीर व्यक्ति हैं वो सारी चीज़ों का भंडारण कर लेंगे क्योंकि अब कोई लिमिट तो है नहीं, फिर वो उसे ऊंचे दाम में बेचेंगे, तो इसीलिए इसको यहाँ पर विरोध किया गया।
किसान आंदोलन कब से कब तक चला? तो 26 नवंबर 2020 को किसान आंदोलन शुरू हुआ और 12 दिसंबर 2021 तक लगभग 380 दिनों तक ये यहाँ पर चला था, ठीक है। 380 से ज़्यादा दिनों तक ये चला था, ठीक है। 26 दिसंबर से लेके 12 दिसंबर 380 से ज़्यादा दिन ये चला। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा कृषि कानून वापस लेने की घोषणा 19 नवंबर 2021 में करी गई थी, ठीक है। आधिकारिक रूप से किसान आंदोलन वापस 12 दिसंबर को हुआ था, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा, अब बात करेंगे जो गैरसैंण को लेकर के विवाद हुआ यहाँ पर। पहले राजधानी घोषित हुई उत्तराखंड की ग्रीष्मकालीन, उसके बाद 2021 में उस समय के मुख्यमंत्री ने इनको जो गैरसैंण था इसे मंडल ही घोषित कर दिया था। तो उसको लेकर कुछ फैक्ट हैं, गैरसैंण राजधानी आंदोलन है, उसको हम यहाँ पर देखेंगे। राज्य की सांस्कृतिक राजधानी के रूप में कौन प्रसिद्ध है? अल्मोड़ा। इस प्रश्न को हम पहले कई बार कवर कर चुके हैं कि राज्य की सांस्कृतिक राजधानी कौन है, तो वो है अल्मोड़ा, ठीक है। देखिए क्यों है चर्चा में, त्रिवेंद्र सिंह रावत ने गैरसैंण को मंडल बनाने की घोषणा कर दी थी, जिसमें जो गैरसैंण मंडल होगा इसमें चार जिले होने थे, अल्मोड़ा, बागेश्वर, चमोली और रुद्रप्रयाग। दो कुमाऊं के जिले होने थे, दो गढ़वाल के जिले होने थे। जैसे ही गैरसैंण को कमिश्नरी बनाने की घोषणा हुई तो इसका काफ़ी विरोध हुआ और ज़्यादा विरोध इसका अल्मोड़ा में हुआ, इसीलिए आपको इसे याद रखना है। बाद में इसे, इस फैसले को कि गैरसैंण को मंडल बनाया जाएगा, इस फैसले को निरस्त कर दिया गया 9 अप्रैल 2021 में। गैरसैंण राज्य की ग्रीष्मकालीन राजधानी है। स्थानीय भाषा में गैर का अर्थ होता है गहराई और सैण का अर्थ होता है समतल भूमि, यानी गैरसैंण का मतलब हो गया गहरी घाटी में समतल भूमा भूभाग या मैदान वाला भाग, ठीक है। तो ये क्वेश्चन बन सकता है कि सैण का अर्थ क्या होता है, समतल भूमि। गैर का अर्थ होता है गहराई, गैरसैंण का अर्थ क्या होता है, गहरी घाटी में समतल मैदान, ठीक है। कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं यहाँ पर गैरसैंण को लेकर के। यूकेडी ने अपने चौदहवें अधिवेशन में उन्नीस सौ बयानवे में गैरसैंण को चंद्रनगर नाम देते हुए इसे औपचारिक राजधानी के रूप में घोषित किया था। कब किया था? कई बार ये क्वेश्चन बना है पेपर में। यूकेडी ने कब इसे घोषित किया था उत्तराखंड की राजधानी? उन्नीस सौ बयानवे में। कौन से अधिवेशन? चौदहवें अधिवेशन, ठीक है। कौशिक समिति ने भी गैरसैंण को राजधानी के लिए उपयुक्त माना था। जो उन्नीस सौ चौरानवे में कौशिक समिति बनती है तो इसने भी ये कहा था कि गैरसैंण को राजधानी बनाना चाहिए। बाद में जो राजधानी गठन आयोग आता है, वीरेंद्र दीक्षित आयोग, ठीक है, जो राजधानी चयन आयोग आता है, दीक्षित आयोग, जिनका पूरा नाम था वीरेंद्र दीक्षित, ये गैरसैंण को मना कर देते हैं और देहरादून को राजधानी के लिए उपयुक्त बताते हैं, ठीक है। ये कुछ घटनाक्रम है जो आपको याद होना चाहिए। गैरसैंण में पहली बार कैबिनेट की बैठक कब हुई थी? ये हुई 3 नवंबर 2012 को। मुख्यमंत्री कौन थे? विजय बहुगुणा। गैरसैंण में टेंट में विधानसभा सत्र कब आयोजित हुआ? 2014 में हरीश रावत के काल में।
भराड़ी सैण में जो नया विधानसभा भवन बनाया गया, इसमें पहला विधानसभा सत्र कब आयोजित हुआ? ये हुआ 2016 में, ठीक है। देखिए, पहला विधानसभा सत्र गैरसैंण में तो 14 में हुआ, लेकिन ये वहां के टेंटों में, स्कूल कॉलेजों में हुआ, ठीक है। जो विधानसभा का सत्र हुआ विधान भवन में, वो हुआ 2016 में। गैरसैंण आधिकारिक रूप से ग्रीष्मकालीन राजधानी कब बनी? ये बनी थी 8 जून 2020 को। देखिए, 4 मार्च 2020 को त्रिवेंद्र सिंह रावत ने घोषणा करी थी कि गैरसैंण राज्य की ग्रीष्मकालीन राजधानी होगी और 8 जून 2020 को इसकी ऑफिशियल जो नोटिफिकेशन है वो जारी हो जाता है। कुमाऊं कमिश्नर लूशिंगटन को गैरसैंण पसंद था, वो कुछ दिनों के लिए यहाँ पर आके अपना दरबार भी लगाता था। तो ये भी आपको याद रखना है कि कौन सा कमिश्नर था जिसको गैरसैंण पसंद था, तो वो था कमिश्नर लूशिंगटन, ठीक है। चलिए अब यहाँ पर जल्दी से गैरसैंण राजधानी आंदोलन को यहाँ पर जल्दी से रिवाइज कर लेते हैं कि क्या-क्या प्रयास गैरसैंण को राजधानी बनाने के लिए हुए। यहाँ से भी आपके क्वेश्चन बनते हैं तो उनको भी कवर करते हुए चलेंगे। देखिए, 13 जनवरी उन्नीस सौ बयानवे को बागेश्वर के उत्तरायणी मेले में उत्तराखंड क्रांति दल ने उत्तराखंड का ब्लूप्रिंट में गैरसैंण को राजधानी बनाने का प्रस्ताव दिया। कब? 13-14 जनवरी बागेश्वर का जो उत्तरायणी मेला है, ठीक है, उन्नीस सौ बयानवे में। उन्नीस सौ बयानवे में ही 24-25 जुलाई को जो इंद्रमणि बड़ोनी थे और काशी सिंह एरी, इन्होंने गैरसैंण का नाम चंद्रनगर दिया और इसे राजधानी का यहाँ पर शिलान्यास भी कर दिया। ये भी हुआ उन्नीस सौ बयानवे में, क्वेश्चन बनता है। 4 जनवरी उन्नीस सौ चौरानवे को उमा शंकर कौशिक समिति का यहाँ पर गठन किया गया, ठीक है। कहीं पर इसे रमाशंकर कौशिक भी लिखा है, मेरे ख्याल से रमाशंकर ही है ये, ठीक है, मिसप्रिंट यहाँ पर हुआ है, ठीक है, आप एक बार इसको चेक कर लेना। तो इन्होंने, इनका गठन उन्नीस सौ चौरानवे में हुआ, इन्होंने भी राजधानी गैरसैंण को बनाने की सिफारिश करी थी, ठीक है। तो कौशिक समिति ने किसकी सिफारिश करी थी राजधानी के लिए? गैरसैंण की। बाबा मोहन उत्तराखंडी का 8 अगस्त 2004 को निधन हो गया। 38 दिनों का इन्होंने आमरण अनशन किया। नैनीताल में इनका निधन हुआ, ठीक है, बेनीताल में इनका निधन हुआ, बेनीताल में, ठीक है, नंदा देवी मंदिर के निकट है बेनीताल, यहाँ पर इनका निधन हुआ। राजधानी की मांग को लेकर ये आंदोलन कर रहे थे और विभिन्न मुद्दों को लेकर 38 दिन के आमरण अनशन के बाद बेनीताल के निकट इनका निधन हुआ। क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है। 23 सितंबर 2000 में उत्तराखंड महिला मंच ने एक विशाल रैली की निकाली और गैरसैंण राजधानी को घोषित किया। तो उत्तराखंड महिला मंच ने कब निकाली रैली? 2000 में। ये वाला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है कि अक्टूबर 2000 में उत्तराखंड संयुक्त संयुक्त संघर्ष समिति ने उत्तरा देहरादून में खबरदार रैली का आयोजन किया गया। आपसे क्वेश्चन बनेगा 2000 में खबरदार रैली का आयोजन किस स्थान पर हुआ? आप बताएंगे देहरादून। किसने किया? उत्तराखंड संयुक्त संघर्ष समिति ने।
राजधानी चयन आयोग बना 2001 में, वीरेंद्र दीक्षित की अध्यक्षता में बना और इसने अपनी रिपोर्ट 2008 में दी और इसने गैरसैंण को नकार दिया। इसने कहा गैरसैंण में वो सुविधाएं उपलब्ध नहीं है कि इसे राजधानी बनाया जाए। इन्होंने देहरादून की सिफारिश यहाँ पर कर दी। 17-18 जनवरी 2009 में गैरसैंण के अंदर उत्तराखंड परिवर्तन पार्टी का गठन किया गया, पूछा जा सकता है। 3 नवंबर 2012 को उत्तरा मुख्यमंत्री विजय बहुगुणा ने गैरसैंण में मंत्रिमंडल की बैठक यहां पर करी, जो पहली बैठक थी मंत्रिमंडल की, ठीक है, यानी कि कैबिनेट बैठक पहली बार कब हुई? 2012, जो हमने ऊपर देखा। 14 जनवरी 2013 को गैरसैंण में प्रस्तावित विधानसभा भवन के लिए भूमि का शिलान्यास किया गया, शिलान्यास किया और भवन निर्माण कार्य शुरू हो गया 9 नवंबर 2013 को। ये कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स हैं आंदोलन की, आपको पता होनी चाहिए। 9 जून से लेकर के 11 जून 2014 तक गैरसैंण में विधानसभा सत्र आयोजित किया गया, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है। गैरसैंण विकास प्राधिकरण का गठन कब हुआ? तो ये हुआ 2014 में, ठीक है। गैरसैंण में विधानसभा का शीतकालीन सत्र कब आयोजित किया गया? तो 2 से 6 नवंबर 2015 में हुआ। ये गैरसैंण में हुआ दूसरा सत्र था। पहला सत्र कब हुआ था? 2014 में। दूसरा हुआ 2015 में। तीसरा होगा नए भवन में, जो नए भवन में हुआ पहला होगा, ठीक है, 2016 में। नवनिर्मित विधानसभा भवन में जो सत्र हुआ 17 नवंबर 2016 को, यह गैरसैंण में विधानसभा का तीसरा सत्र था। लेकिन विधानसभा के अंदर जो विधान भवन वहां पे बना था उसके अंदर हुआ ये पहला था। 4 मार्च 2020 को मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत ने गैरसैंण को ग्रीष्मकालीन राजधानी घोषित कर दिया था। कब किया? 4 मार्च। ऑफिशियल नोटिफिकेशन कब आया? 8 जून 2020 को, ठीक है। तो ये उत्तराखंड में गैरसैंण को लेकर के कुछ इंपॉर्टेंट तथ्य हमने यहाँ पर देखे। उम्मीद करता हूँ सारी चीज़ें अब आपकी क्लियर हुई होंगी। अब बात करेंगे उत्तराखंड मांगे भू कानून, इसको लेकर भी यहाँ पर एक आर्टिकल है, तो यहाँ से भी आपसे 2-3 क्वेश्चन बन सकते हैं, क्योंकि अब उत्तराखंड में भी भू कानून बनाने की मांग काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर हो रही है, ठीक है। तो चलिए, हिमालय राज्यों में उत्तराखंड एकमात्र ऐसा राज्य है जहां जमीनों की खरीद फरोख्त की स्वतंत्र छूट है। हिमालय राज्य कौन? नॉर्थ ईस्ट के 8 हो गए, हिमाचल हो गया, जम्मू कश्मीर हो गया, उत्तराखंड हो गया। ये 11 राज्य कौन है? हिमालयी राज्य। और इनमें उत्तराखंड अकेला ऐसा राज्य है जहां पर कोई भी ऐसा कानून नहीं है जो जो भूमि की खरीद है बाहरी लोगों के लिए उनको रोक सके, ठीक है। हिमाचल प्रदेश में 1972 में tenancy and land reform act यहां पर पारित किया गया था, जिसकी जो धारा है 118, इसके तहत प्रदेश के अंदर कृषि योग्य भूमि को आप नहीं खरीद सकते हैं, ठीक है। तो हिमाचल प्रदेश में तो ये लागू है।
जम्मू कश्मीर आप सभी जानते हैं 370 वहाँ पे लागू थी, तो इसके तहत वहाँ की भूमि भी संरक्षित थी कि कोई बाहरी व्यक्ति उसको खरीद नहीं सकता। जो नॉर्थ ईस्ट के राज्य हैं वहाँ पे संविधान का जो आर्टिकल 6 है वो लागू है कि कोई भी बाहर का व्यक्ति वहाँ भूमि नहीं खरीद सकता। केवल उत्तराखंड में जो है वो क्या है, छूट है यहाँ पर खुली कि आप जितनी भूमि चाहे खरीद सकते हैं। पूर्वोत्तर राज्यों की तरह संविधान की धारा 371 के तहत उत्तराखंड की संस्कृति और ज़मीनों को संरक्षित करने की मांग लगातार की गई है। यानी कि यहाँ पर भी कोशिश की गई कि 371 आर्टिकल के तहत उत्तराखंड की भूमि को, यहाँ की संस्कृति को भी यहाँ पर संरक्षित किया जाए। तो यहाँ से जो फैक्ट आपसे बन सकते हैं, क्वेश्चन आपको पूछेगा जो हिमाचल प्रदेश में tenancy and land reform act है कब पारित हुआ, 1972 में, ठीक है। अब बात करते हैं उत्तराखंड के बजट की 2021-22 का, ठीक है। गैरसैंण में जो तत्कालीन मुख्यमंत्री थे त्रिवेंद्र सिंह रावत, इन्होंने बजट पेश किया 4 मार्च 2021 को, ठीक है। और इसके लिए इन्होंने जो अगले साल के लिए जो बजट पेश किया उत्तराखंड का, ये था सत्तावन हज़ार चौबीस करोड़ का बजट था। तो ये नंबर पूछा जा सकता है, ठीक है। कुछ इंपॉर्टेंट खर्चे यहाँ पर जिस जिसमें कितना पैसा यहाँ पर दिया जाएगा उसके बारे में बात करते हैं। बजट में सर्वाधिक जो खर्चा था उनतीस दशमलव अट्ठावन फीसदी ये वेतन भत्ता मजदूरी के लिए प्रस्तावित है, यानी कि सत्तावन हजार करोड़ में से लगभग तीस प्रतिशत हिस्सा केवल तनख्वाह देने में, मजदूरी देने में, भत्ता देने में जाएगा। इसमें अभी पेंशन शामिल नहीं है। अगर पेंशन को भी इसमें शामिल कर दिया जाए तो ये आंकड़ा आपका बयालीस के ऊपर हो जाता है, बयालीस दशमलव इकसठ प्रतिशत, यानी कि लगभग बयालीस प्रतिशत जो पैसा है राज्य का वो किसमें जाता है, तनख्वाह में, पेंशन में, इनमें जाता है, ठीक है। चलिए, काफ़ी महत्वपूर्ण योजना थी ये पूर्व मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत की मुख्यमंत्री घसियारी कल्याण योजना। तो इसके लिए कितना रुपए दिया जाएगा, 25 करोड़ रुपए का इसके लिए प्रावधान किया गया। चिकित्सा शिक्षा के लिए बजट में 228 करोड़ निन्यानवे लाख रुपए का प्रावधान किया गया, ठीक है। किसके लिए, चिकित्सा शिक्षा के लिए। स्वास्थ्य क्षेत्र के लिए बात करें तो स्वास्थ्य क्षेत्र के लिए टोटल 3,319 करोड़ की व्यवस्था यहां पर की गई। महत्वपूर्ण योजना है केंद्र सरकार की अटल आयुष्मान योजना, इसके लिए 150 करोड़ का प्रावधान किया गया। नंदा गौरा योजना बहुत बार पूछी जाती है पेपर में, इसके लिए बजट में 120 करोड़ का प्रावधान किया गया, ठीक है। बजट के दौरान गैरसैंण को तीसरी कमिश्नरी बनाने की घोषणा भी की गई थी 4 मार्च को, लेकिन इसको बाद में खारिज कर दिया गया था, ठीक है। इसमें कौन-कौन से जिले होने थे ये भी मैंने आपको बताया था, ठीक है। अब बात करेंगे उत्तराखंड में बैंकिंग व्यवस्था की। इसको लेकर भी आपसे कुछ क्वेश्चन यहाँ पे बन जाते हैं, इनको देखेंगे और फिर हम चलेंगे जो उत्तराखंड का आपका कोरोना की कहानी है उनके बारे में हम यहाँ पर बात करेंगे, ठीक है।
उत्तराखंड में बैंकिंग व्यवस्था की बात करें 2012 में क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों जो थे नैनीताल, अल्मोड़ा किसान ग्रामीण बैंक, ठीक है, अलकनंदा ग्रामीण बैंक, गंगा जमुना ग्रामीण बैंक, पिथौरागढ़ किसान ग्रामीण बैंक, इनको मिलाकर के एक नया बैंक बनाया गया उत्तरांचल ग्रामीण बैंक। हालांकि इसके पूरी जो डिटेल है वो मैं आपको पहले भी बता चुका हूं कि पहले जो आपके ये तीन बैंक हैं, अलकनंदा, गंगा जमुना और पिथौरागढ़, इन तीनों को मिलाकर 2006 में उत्तरांचल ग्रामीण बैंक बना और बाद में उत्तरांचल ग्रामीण बैंक और इस बैंक को मिलाकर 2012 में उत्तराखंड ग्रामीण बैंक बना है। ठीक है, तो आपको ये वाला याद रखना है। राज्य में तीन बैंकों को लीड बैंक की जिम्मेदारी दी गई है। ये क्वेश्चन पेपर में पूछा गया था कि लीड बैंक योजना कब शुरू की गई थी, इसे उन्नीस सौ उनहत्तर में शुरू किया गया था। उत्तराखंड में तीन बैंक हैं जिनको लीड बैंक की जिम्मेदारी दी गई है। कौन-कौन से ये तीन बैंक हैं? एक है आपका एसबीआई, ठीक है, भारतीय स्टेट बैंक, इसको नौ जनपदों की जिम्मेदारी दी गई है, ठीक है। दूसरा है पंजाब नेशनल बैंक, इसको दो जनपदों की जिम्मेदारी दी गई है, ठीक है। और तीसरा है आपका बैंक ऑफ बड़ौदा, इसको भी दो जनपदों की जिम्मेदारी दी गई है। जो पंजाब नेशनल बैंक है इसको देहरादून और हरिद्वार की जिम्मेदारी, जो बैंक ऑफ बड़ौदा है इसे नैनीताल और उधम सिंह नगर की जिम्मेदारी, और बाकी के नौ किसके पास हैं? एसबीआई के पास हैं। तो ये पूछा जा सकता है कितने बैंकों को उत्तराखंड में लीड बैंक की जिम्मेदारी दी गई है, तो तीन बैंकों को, ठीक है। भारतीय औद्योगिक विकास बैंक, देखिए सारे करंट अफेयर से आपसे पूछे जा सकते हैं और जीके में भी आपसे पूछे जाने के चांसेस इनके होते हैं। भारतीय औद्योगिक विकास बैंक की अगर हम बात करते हैं, जो आईडीबीआई बैंक है, इसका गठन 1964 में आरबीआई के एक अनुसंघी बैंक के रूप में किया गया था। तो आईडीबीआई बैंक जो है ये 1964 में बना। 1976 में इसे आरबीआई से अलग करके भारत सरकार ने इसका स्वामित्व अपने हाथ में ले लिया। तो दोनों प्रश्न याद रखने हैं। आईडीबीआई डायरेक्ट जीके में भी पूछा जाता है अर्थव्यवस्था में कि कब इसका गठन हुआ, 1964 में। आरबीआई ने इसका मालिकाना हक कब छोड़ा और सरकार ने कब लिया, 1976 में, ठीक है। भारतीय लघु उद्योग विकास बैंक की बात करते हैं तो भारतीय लघु उद्योग विकास बैंक, इसकी स्थापना होती है अक्टूबर 1989 में, यानी कि हम सिडबी की बात कर रहे हैं, ठीक है। सिडबी की स्थापना 89 में होती है, काम करना ये 90 में शुरू करता है, इसका हेडक्वार्टर आपके लखनऊ में स्थित है, ठीक है। दोनों आपसे पूछे जाते हैं। राज्य में आरबीआई की बात करते हैं। अब ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है कि आरबीआई का क्षेत्रीय कार्यालय देहरादून में कब खोला गया, तो सारी चीजों को यहां पर देखेंगे। देखिए 5 मई 2006 को मसूरी में पहली बार आरबीआई बोर्ड की बैठक होती है। तो उत्तराखंड में पहली बार आरबीआई बोर्ड की बैठक कब हुई? 5 मई 2006 को।
इस बैठक में आरबीआई के जो तत्कालीन गवर्नर थे वाई बी रेड्डी, ये भी शामिल थे और इसी बैठक में निर्णय लिया गया कि 30 जून 2006 को देहरादून में एक कार्यालय स्थापित किया जाएगा। हालांकि निर्णय लिया गया कि देहरादून में भी एक क्षेत्रीय कार्यालय खोला जाएगा आरबीआई का, और ये कब खोला गया? 30 जून 2006 को। तो ये क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में रिपीट हुआ है कि देहरादून में आरबीआई का क्षेत्रीय कार्यालय कब खोला गया? 30 जून 2006 को। ठीक है, अब बात करेंगे उत्तराखंड में फिर से आई आपदा का। आप जानते हैं पिछले साल फरवरी में जो आपका चमोली के अंदर तपोवन में ग्लेशियर के टूटने से बाढ़ आ गई थी ऋषिगंगा में, उसके कारण जो घटना यहाँ पर घटी थी। देखिए, ऋषिगंगा में अचानक आई बाढ़ से चमोली के जोशीमठ ब्लॉक का जो रेणी और तपोवन है, यहाँ पर भारी तबाही होती है। केदारनाथ आपदा के बाद ये दूसरी बड़ी घटना थी। आपको डायरेक्ट ऐसे क्वेश्चन बनेगा, आपदा कब आई थी? ये वाली जो ऋषि गंगा में आई थी, कौन सी नदी में आई थी? ऋषि गंगा। कब आई थी? लगभग फरवरी 2021 में आई थी। ठीक है, कुल मिलाकर इस आपदा में 206 लोगों की मृत्यु होने की पुष्टि हुई, जिसमें से केवल 70 लोगों के ही शव बरामद हुए, बाकी लोगों का पता ही यहाँ पे नहीं चला था। ठीक है, तो किसकी वजह से आई थी? ऋषि गंगा में कोई ग्लेशियर का टुकड़ा था, वो टूटकर गिर गया था, जिसके कारण जो नदी का मुंह था जहां से पानी निकलता था वो बंद हो गया। जैसे ही ग्लेशियर वो पिघला, पानी एकदम से एक साथ बहा वहां से, और बिना बारिश का, बिना कोई पूर्व अनुमान के अचानक वहां पर बाढ़ आ गई। ठीक है, अब बात करेंगे हमारा जो अंतिम आर्टिकल है आज का, कोरोना महामारी। इसके बाद नेक्स्ट वीडियो में हम राष्ट्रीय घटनाक्रम और जो राज्य घटनाक्रम है उसके बारे में बात करेंगे, डेट बाय डेट मैं आपको बताऊंगा। ठीक है, चलिए विश्व में कोरोना महामारी की बात करें तो कोरोना को लेकर आपसे फैक्ट बन सकते हैं। नाम की बात करें, वैज्ञानिकों ने इसे क्या नाम दिया था? सार्स सी ओ वी टू इसका नाम दिया था। सार्स की फुल फॉर्म क्या होती है? Severe acute respiratory syndrome corona virus two इसका नाम दिया था वैज्ञानिकों ने। बाद में डब्ल्यू एच ओ ने इसे कोविड नाइन्टीन यानी कि कोरोना वायरस डिजीज 2019, जिसे हम शॉर्ट में कोविड नाइन्टीन नाम कहते हैं। तो आपसे एक तो ये पूछेगा वैज्ञानिकों ने क्या नाम दिया, डब्ल्यू एच ओ ने क्या नाम दिया, आपको इसकी फुल फॉर्म भी पता होनी चाहिए। ठीक है, चलिए शुरुआत की बात करते हैं, कोरोना कहाँ से शुरू हुआ था। देखिए, कोरोना का पहला केस ये आया था 17 नवंबर 2019 में, 2019 में आया था, इसीलिए इसे कोविड नाइन्टीन के नाम से जाना जाता है। ठीक है, चीन का जो वुहान है, यहाँ का हुबेई प्रांत में ये स्थित है और यहीं से पहला केस निकला था कोरोना का। कोरोना का आकार कैसा होता है? तो इसका आकार मुकुट की तरह होता है। भारत में कोरोना का पहला केस कब आया था? ये आया था 30 जनवरी 2020 को केरल में आया था। दिल्ली में पहला केस 2 मार्च 2020 को आया, ये दिल्ली में आया पहला केस था, देश का ये सातवां केस था। उत्तराखंड में पहला केस कब आया? तो 15 मार्च 2020 को उत्तराखंड में पहला केस आया था।
अगला है यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स हैं। डब्ल्यू एच ओ ने कोरोना को महामारी कब घोषित किया था? डब्ल्यू एच ओ ने कोरोना को महामारी 11 मार्च 2020 को घोषित किया, ठीक है। भारत ने इसे 14 मार्च को आपदा घोषित कर दिया था और उत्तराखंड ने भी 14 मार्च को ही इसे महामारी घोषित कर दिया था। तो दो तीन बातें याद रखेंगे। डब्ल्यू एच ओ ने कब घोषित किया? चौदह, ग्यारह मार्च को। भारत ने कब किया? 14 मार्च को। उत्तराखंड ने भी 14 मार्च को, ठीक है। भारत में कोरोना से जो पहला मृत्यु होती है वो होती है 12 मार्च को, ठीक है, और दो दिन के बाद इसे भारत में आपदा घोषित कर दिया जाता है। इमरजेंसी लगाने वाला विश्व का पहला देश कौन था? तो वो था जापान। जनता कर्फ्यू भारत में कब लगा था? इंपॉर्टेंट डेट्स हैं जो पूछी जाती हैं। जनता कर्फ्यू भारत में आप जानते हैं 22 मार्च 2020 को लगा था। इसके बाद लॉकडाउन जो लग गया था परमानेंट 21 दिन का, वो 15-25 मार्च से लगा। उसके बाद इसे बढ़ाते रहे तो लॉकडाउन शुरू हुआ था 25 मार्च से, लगातार ये आगे बढ़ता रहा। अनलॉक की जो शुरुआत होती है वो 1 जून से शुरू हो जाती है। दोनों डेट्स आपको याद रखनी है। उत्तराखंड में कोरोना की अगर हम बात करते हैं तो मैं आपको ऊपर बता चुका हूं, उत्तराखंड में महामारी से 15 को घोषित किया और पंद्रह चौदह को घोषित किया और 15 को पहला केस उत्तराखंड में आया। जब कोरोना को लेकर के बाहर से लोग उत्तराखंड में वापस आ रहे थे, जो उत्तराखंड के निवासी थे, तो उन लोगों के लिए मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत के द्वारा एक योजना शुरू की गई, मुख्यमंत्री स्वरोजगार योजना। कब इसकी शुरुआत की गई? 20 मई 2020 को इसकी शुरुआत करी गई थी। इंपॉर्टेंट है योजना, आपको याद रखनी है, ठीक है। चलिए, अंग्रेजों ने महामारी अधिनियम कब बनाया था? देखिए, अंग्रेजों का ही ये जो अधिनियम था ये लागू किया गया भारत में भी अठारह सौ सत्तानवे का महामारी अधिनियम ये था, ठीक है। तो इसे भी आपको याद रखना है। कुछ इंपॉर्टेंट डाटा, कोरोना के कारण कर्फ्यू लगाने वाला पहला राज्य कौन था? तो ये था पंजाब। लॉकडाउन करने वाला पहला राज्य कौन था? राजस्थान। महामारी घोषित करने वाला पहला राज्य कौन था? हरियाणा। 1 करोड़ कोविड टेस्ट करने वाला पहला राज्य कौन था? उत्तर प्रदेश था, ठीक है। कोरोना किस अंग को प्रभावित करता है? कोरोना से हमारे फेफड़ों को ये प्रभावित करता है, यानी कि जो हमारा श्वसन तंत्र है ये प्रभावित करता है कोरोना, ठीक है। कोरोना किस पे इफेक्ट डालता है? सीधा हमारा जो श्वसन तंत्र है, फेफड़े हैं, इनको प्रभावित करता है। कोरोना संक्रमण की जांच करने वाला टेस्ट कौन सा है? तो उस टेस्ट को कहा जाता है आरटीपीसीआर टेस्ट। इसकी फुल फॉर्म होती है reverse transcription polymerase chain reaction. तो ये भी पूछा जा सकता है कि कोरोना संक्रमण का जो टेस्ट है आरटीपीसीआर, इसका फुल फॉर्म क्या है? तो इसकी फुल फॉर्म ये है, ठीक है।
और लास्ट में अंतिम क्वेश्चन जो यहाँ से बन सकता है, भारत सरकार ने विदेशों से भारतीयों को वापस लाने के लिए कौन सा अभियान चलाया था? तो जो विदेशी भारत में, जो भारत के लोग विदेशों में फंस गए थे उनको वापस लाने के लिए भारत सरकार के द्वारा ऑपरेशन वंदे भारत मिशन चलाया गया था। तो इसे भी आपको याद रखना है। तो फ्रेंड्स, ये था हमारा विंसर ईयर बुक का पहला पार्ट हमने देखा। इसमें हमने आदि शंकराचार्य की प्रतिमा को लेकर के हमने बात करी, उत्तराखंड के जो प्रमुख वीर थे उनसे पूछे जाने वाले प्रश्नों को देखा। फिर हम करंट अफेयर पे आए, हमने उत्तराखंड का जो अमृत महोत्सव है उसको कवर किया, भारत का जो अमृत महोत्सव है, ठीक है। इसके बाद हमने 2021 का जो ओलंपिक है उसके बारे में बात करी। फिर हमने तीन कृषि कानून के बारे में बात करी, गैरसैंण राजधानी संबंधित तथ्यों को लेकर बात करी, उत्तराखंड के बजट को लेकर बात करी, कोरोना को लेकर हमने बात करी। ये पहला पार्ट था। नेक्स्ट पार्ट में हम घटनाक्रम को यहाँ पर पढ़ेंगे। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है, वीडियो को लाइक करें। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को आप सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you friends.